मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है। What is OCD? OCD से संबंधित सीरीज वीडियो पार्ट थ्री में मैं Rajender Jodhpuria आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आप जानते ही हैं कि OCD के प्रकार ग्यारह होते हैं। पिछले वीडियो में हमने जाना था कि एंजाइटी के स्वरूप क्या-क्या होते हैं और उससे पिछले वीडियो में जाना था कि ऑब्सेशन कितने प्रकार के होते हैं सभी प्रकार की OCD में। आज की इस वीडियो में जानेंगे कि कंपल्सन कैसे कैसे होते हैं। OCD के चार कंपोनेंट होते हैं, जिसमें सबसे पहला है ऑब्सेशन, दूसरा है एंजाइटी और तीसरा कंपोनेंट होता है कंपल्सन या रिचुअल, चौथा कंपोनेंट होता है रिलीफ। आज की वीडियो में जानेंगे कि टाइप ऑफ कंपल्सन, सभी प्रकार की OCD में कंपल्सन कैसे कैसे होते हैं। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहली और पॉपुलर प्रकार, जिसे हम महिलाओं की OCD भी कहते हैं, कंटेमिनेशन OCD, साफ सफाई वाली OCD, क्लीनिंग वाली OCD. कंटेमिनेशन OCD में जो रिचुअल या कंपल्सन होते हैं वो होते हैं बार बार हाथ धोना, पैटर्न वाइज हाथ धोना, नहाना, बार बार नहाना या नहाने में ज्यादा समय लगना, फर्श को बार बार धोना, जूतों की सफाई करना या बेड की चादर को बार बार धोना, कपड़ों को बार बार धोना, मोबाइल को धो देना। कंटेमिनेशन OCD में ऑब्जेक्ट्स की सफाई बार बार की जाती है, पानी से या साबुन से बार बार सामान को धोया जाता है। और आजकल तो बार बार अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट को या हाथों को सैनिटाइज कर रहे हैं तब भी ये कंटेमिनेशन OCD का ही रिचुअल होता है। और दूसरी प्रकार OCD की चेकिंग वाली OCD, इसमें जो कंपल्सन रहते हैं जैसे ताले को बार baar check karna, गेट को बार बार चेक करना, गाड़ी की हेडलाइट या अन्य किसी भी ऑब्जेक्ट को बार बार चेक करना, एक बार नहीं, दो बार नहीं, कई बार, तीन बार, सात बार, ग्यारह बार चेक किया जाता रहता है। और रिलीजियस OCD में जो रिचुअल रहते हैं वो रहते हैं जैसे बार बार भगवान को धोख देना, माफी मांगना, मन्नतें मांगना, माथा टेकते रहना या सॉरी बोलते रहना, भगवान से बार बार माफी मांगने का रिचुअल रिलीजियस OCD में होता है। इसके बाद सोमेटिक OCD या जिसे हम इलनेस एंजाइटी डिसऑर्डर भी कहते हैं, इसमें जैसे कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको बार बार एचआईवी से संबंधित ऑब्सेशन आता है, उनके रिचुअल ऐसे रहते हैं कि वो बार बार टेस्ट करवाते रहते हैं, बार बार डॉक्टर से पूछते रहते हैं कि एचआईवी हो सकता है या नहीं हो सकता, नेट के ऊपर बार बार वीडियो देखेंगे, गूगल पर बार बार पढ़ेंगे, कभी सोचेंगे कि विंडो पीरियड तीन महीने का होता है, नौ महीने का होता है, किसी से बार बार बात करेंगे, लाल रंग के ऑब्जेक्ट को नहीं छुएंगे, रेड लाइट एरियाज में नहीं जाएंगे, तो ये उनके रिचुअल होते हैं। पांचवी प्रकार OCD की Rumination OCD. Rumination OCD जानने से पहले हम एक कदम पीछे हटते हैं। सोमेटिक OCD, जिसमें रेबीज से संबंधित भी ऑब्सेशन जिनको आते हैं, वो बार बार कुत्तों को अवॉइड करते हैं, कुत्तों के पास नहीं जाते हैं या बार बार वैक्सीन लगवाते हैं, वे भी डॉक्टर से बार बार पूछते रहते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके मन में कैंसर से संबंधित ऑब्सेशन आता है, वो भी डॉक्टर के पास बार बार जाएंगे और कैंसर से संबंधित अपनी जांचें करवाते रहते हैं। पांचवी प्रकार रूमिनेशन OCD, इसमें जो रिचुअल रहते हैं ये मानसिक होते हैं, क्योंकि इसमें ऑब्सेशन मानसिक है, फिर एंजाइटी या बेचैनी या इरिटेशन महसूस होती है। इसमें रिचुअल फिजिकल नहीं होते, मेंटली रिचुअल किए जाते हैं। मन ही मन में आप कोई शब्द दोहराते हैं, मन ही मन में नेगेटिव विचारों को पॉजिटिव करते रहते हैं, विचारों को कट करते रहते हैं, मन ही मन कोई ना कोई फ्रेज, कोई ना कोई पंक्ति, कोई ना कोई प्रार्थना, कुछ ना कुछ मन ही मन बोलते रहते हैं। तो इसमें मानसिक रिचुअल किए जाते रहते हैं। इसके बाद टचिंग वाली OCD, इसमें किसी भी ऑब्जेक्ट को बार बार टच किया जाएगा, जैसे किसी भी सामान को तीन बार, सात बार, दस बार, बार बार मुड़ घिर कर उसी ऑब्जेक्ट को किसी न किसी बहाने से टर्न वाइज टच किया जाएगा। तो ये रिचुअल रहता है टचिंग वाली OCD में। इसके बाद अगली OCD जिसे हम रीइंश्योर OCD कहते हैं, इसमें आप एक ही बात को बार बार पूछेंगे। आप किसी से फोन पर बार बार पूछेंगे, जैसे कुछ लोग कहते हैं कि मैंने पैसे दे दिए तो बार बार पूछेंगे, दूसरे से कहेंगे कि आपने चेक तो कर लिया ना, चेक तो कर लिया ना, या किसी बात को दोबारा पूछेंगे, तिबारा पूछेंगे, ये संतुष्ट नहीं होते हैं। तो इसमें जो रिचुअल रहता है वो रहता है बार बार एक ही बात को पूछते रहना। अगली जो OCD है जिसे हम काउंटिंग OCD कहते हैं, इसमें गिनती की जाती रहती है, इसमें मन ही मन में गिनती चलती रहती है कि एक शुभ होता है, दो अशुभ होता है, तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा, ग्यारह, या आप किसी भी काम को करेंगे तो पहले मन में गिनती सेट करेंगे कि इतनी बार करना है, तो मन ही मन एक पैटर्न बन जाता है। तो जब आप किसी भी खास नंबर पर को रख करके काम करते हैं तो या मन ही मन गिनते हैं या जोर से गिनते हैं या कुछ भी पैटर्न वाइज करते हैं, गिनकर काम करते हैं, तो ये रिचुअल काउंटिंग OCD का है। इसके बाद रिपीट करना, किसी भी काम को आप बार बार रिपीट करते रहते हैं, जैसे एक ही शब्द को आप बार बार रिपीट करते रहते हैं, कुछ ही बार बार बोलेंगे, एक ही तरह की चीज को बोलेंगे। जैसे कई बार कोई इंसान ऐसा सोचता है कि कै शब्द, तो वो कै शब्द को बार बार बोलेगा या उसे बोलने की कोशिश करेगा कि अब भय पर आकर रुक गई तो भय अशुभ होता है, शुभ होता है। शब्दों से संबंधित इनके मन में ऑब्सेशन होता है और वो शब्दों को ही कट करते रहते हैं या खास शब्द को बार बार रिपीट करेंगे, लिखेंगे, तो ये रिचुअल रिपीट द वर्ड OCD में होता रहता है। इसके अलावा सिमेट्री वाली OCD, इसमें खास रिचुअल जो होता है उसमें सिमेट्री या तरकीब वाइज या ऑर्डर में ऑब्जेक्ट को अरेंज किया जाता रहता है। जैसे कॉपी पेन मेज के ऊपर एक ही सीध में रखेंगे, कपड़े पहनेंगे तो बिल्कुल एक ही ऑर्डर में होंगे, बिल्कुल कॉन्ट्रास्ट, कॉन्ट्रास्ट में होंगे, बिल्कुल सिमेट्री में होंगे, बिल्कुल एकदम ऑर्डर वाइज होंगे। कोई भी काम करेंगे बहुत ही सफाई के साथ और ऑर्डर वाइज करेंगे, सिमेट्री में ये काम करना पसंद करते हैं। इनको अव्यवस्था से बड़ी एलर्जी होती है, ये हर चीज को व्यवस्थित करते हैं। इसके पीछे एक खास कारण यही होता है कि इनके मन के अंदर अव्यवस्था है, इसलिए बाहर से व्यवस्थित करके मन की अव्यवस्था को शांत करने की कामयाब कोशिश करते रहते हैं। इसके बाद अंतिम जो OCD है वो है रंगों से संबंधित OCD. कुछ लोग किसी खास रंग के कपड़े बार-बार पहनेंगे, किसी खास रंग को टच करेंगे, किसी खास रंग की इमेज मन में लेकर के आएंगे, किसी खास रंग का सिंबल मन में रखेंगे। जैसे काला रंग अशुभ होता है, हरा रंग अशुभ होता है, हरा रंग देख लिया तो अब दूसरे रंग को देखने की कोशिश करेंगे, वॉलपेपर उस रंग का लगाएंगे, कलर उस रंग का रखेंगे। किसी रंग से रिलेटेड इनके मन में ऑब्सेशन होता है तो उसको कट करने के लिए कंपल्सन उससे अपोजिट ये करते रहते हैं। तो ये प्रकार OCD के रहते हैं और इन प्रकार में जो कंपल्सन है वो आज के वीडियो में आपने जान लिया है। अब अंत में जान लेते हैं इसका ट्रीटमेंट। सभी प्रकार की OCD और उनके कंपल्सन का इलाज CBT therapy, hypnotherapy, mindfulness therapy और गीता थेरेपी, ईआरपी थेरेपी से बेहद ही आसानी से हो जाता है। चंद घंटों की Online Counseling और OCD वाले कंपल्सनों से मुक्ति हमेशा के लिए। मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है।